Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज के टॉपिक में हम देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में क्या अनएक्सपेक्टेड होने वाला है okay so of course it will be a timeless prediction gender neutral reading male female सभी लोगों के लिए है तो आप इसको देख सकते हो but this is a general prediction ऐसा क्या हो सकता है अनोखा जो शायद आपको नहीं पता है? ठीक है, वो आपकी ज़िंदगी से रिलेटेड डेफिनेटली है। हो सकता है कि पर्सनल लाइफ हो सकता है कि प्रोफेशनल लाइफ कोई भी इस तरह से हो सकता है okay so let's see let's find out guys कि क्या है वो। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। इंस्टाग्राम में फॉलो करें। इंस्टाग्राम का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। You can also subscribe my another channel okay so let's see let's find out आप प्लीज़ पॉजिटिव रहिए और लास्ट तक रीडिंग को देखिए ताकि आपको पता चले कि ये क्या होने वाला है ओके सो हमने ले लिया है candle and now let's start best of luck to all of you guys. So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में क्या अनोखा होने वाला है, क्या अनएक्सपेक्टेड होने वाला है। ओके लेट्स सी हम्म यहाँ पे जिस तरह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना, देखो अभी ऊपर से फ्लाइट जा रहा है। यहाँ पे जिस तरह से मुझे यहाँ पे एहसास हो रहा है कि कहीं ना कहीं पे आ, हो सकता है कि ये चीज़ ऑलरेडी हो चुका हो, मैं ऐसा बता रही हूँ। एक इंसान ऐसे है जो खुद से ही आपको कमिटमेंट या प्रपोजल देने के लिए तो आए थे या आए हैं या इन फ्यूचर हो सकता है कि आएँगे, लेकिन हो सकता है इट इज़ पॉसिबल कि आ, उनको कमिटमेंट देने में कुछ इश्यूज हो, ठीक है, बट बाद में जाके ना जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि फाइनली जाके किसी के साथ, ओके, अदर इस पर्सन के साथ या कोई और इंसान के साथ आपका रिश्ता तैयार होते हुए दिखाई दे रहा है। इट इज़ गेटिंग फिक्स्ड, ठीक है। दूसरा चीज़ जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इट्स लाइक दैट ना कि आप अपने करियर के लिए, ठीक है, अनएक्सपेक्टेड वाइज आपका जो एनर्जी है, आपके जो स्टेमिना है, ठीक है, वो बढ़ रहा है। इट इज़ गेटिंग और डेफिनेटली आपके जो हो सकता है कि इस तरह से होता है ना कि हम जो पॉइंट्स बोलते हैं लोगों को, ठीक है, वो लोगों को समझ में नहीं आता है या हम कन्विंस नहीं कर पाते हैं। इस तरह से मैं देख पा रही हूँ कि इजीली आप लोगों को कन्विंस कर पाओगे, चाहे आप कोई जॉब में हो, चाहे आप कोई बिजनेस में हो, ठीक है, आप अपने प्रोडक्ट्स के लिए, आप अपने सर्विसेज के लिए, जो भी व्यवसाय आप करते हो, जो भी जिसमें भी इन्वॉल्व हो आप, चाहे आप कम्युनिकेशन फील्ड में इन्वॉल्व हो, चाहे आप राइटिंग स्किल्स में हो, चाहे आप कोई बुक्स लिख रहे हो, चाहे आप वीडियो मेकर हो, क्रिएटर हो, जो भी है, आप इजीली लोगों को कन्विंस कर पा रहे हो। यहाँ पे देखो बहुत फास्ट फिर से जा रहा है। यहाँ पे एक जो चीज़ है वो आ रहा है एस यू, ठीक है, यहाँ पे आ रहा है एक कान के जैसा। तो आपको थोड़ा सा अपना जो इंट्यूशन है उसको सुनने की ज़रूरत है। यहाँ पे वी शेप आ रहा है और यहाँ पे देखो एक तोरण जैसा भी बन रहा है। बहुत दिन के बाद ये तोरण फिर से आया। तोरण कब लगाया जाता है आप खुद देखो, यहाँ पे तोरण जैसा क्रिएट हो रहा है, राइट। तो यहाँ पे तोरण तभी होता है जब हमारे घर में कुछ शुभ ओकेशंस होते हैं या मुहूर्त होते हैं या पूजा होता है या कोई भी ग्रैंड सेलिब्रेशन होता है, किसी चीज़ का लॉन्च होता है, शॉप का इनॉग्रेशन होता है, तभी जाके ये तोरण दिखता है हमें। आप खुद देखो यहाँ पे तोरण बना है। सो डेफिनेटली आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, आप आशा रख सकते हो कि आपकी ज़िंदगी में कुछ ही महीनों में बहुत बड़ा सरप्राइजेस, बहुत बड़े इवेंट्स भी आने का संभावना है। ओके, पॉसिबिलिटीज बनते हैं। यहाँ पे भी एक स्पिरिचुअल नॉट या स्पिरिचुअल सिंबल ऐसा बन रहा है। तोरण किस तरह का होता है? आधा फूल और पत्ते का भी तोरण होता है। आजकल के ज़माने में तो बहुत ज़्यादा एम्ब्रॉयडरी काम भी किया जाता है, ठीक है। उस तरह का तोरण आप खुद लगाओगे या definitely it is the symbol of welcome. हो सकता है कि आप अपने ज़िंदगी में किसी को वेलकम कर रहे हो, वो आपको अपने ज़िंदगी में वेलकम कर रहे हैं, ठीक है। इस तरह का हो सकता है कि आपने कोई भी, यहाँ पे सिक्स भी फॉर्म हो रहा है, सिक्स भी फॉर्म हुआ, ठीक है, सिक्स या नाइन यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। So of course you are going to meet someone very special, ठीक है। मैच्योर्ड पर्सनैलिटी मैं देख रही हूँ यहाँ पे, बहुत तजुर्बा है उस इंसान का, ठीक है, और नॉलेज भी काफ़ी ज़्यादा रखते हैं। एंड डेफिनेटली आपके जो कंडीशंस है, आपके जो हालात है, वो समझेंगे। ऐसा नहीं कि ये एकदम इमेच्योर पर्सन जो बिल्कुल समझते नहीं है, for fun and casual relationship के लिए ये इंसान आपकी ज़िंदगी में नहीं आएंगे, ये आपको कंफर्मेशन देने के लिए आएंगे that they are gonna marry you, ठीक है। एंड डेफिनेटली मुझे इस तरह से भी लग रहा है कि यहाँ पे एक, अ, यहाँ पे देखो जो चीज़ यहाँ पे बना है वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है। इस तरह का लग रहा है ना कि सोप बार मतलब साबुन का इस तरह से कुछ लग रहा है यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं पे यहाँ पे भी मुझे इस तरह से है। ओके, कुछ लोग यहाँ पे कैंसर साइन हो सकते हैं, कुछ लोग यहाँ पे मुझे लग रहा है केमिकल इंडस्ट्रीज में है या केमिकल इंजीनियर हो सकता है, या कोई भी आप जगह पे काम करते हो वहाँ पे कुछ केमिकल प्रोसेसिंग होता है, मे बी कॉस्मेटिक्स या इससे आप डील करते हो, समथिंग रिलेटेड टू केमिकल्स, ठीक है। आप लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे लिखना। नाउ साबुन से हम क्या करते हैं? ऑफ कोर्स साबुन जो होता है हमारे जो शरीर है उसको, उसका जो गंदगी है उसको निकालते हैं, राइट। और कपड़े भी, ठीक है, कपड़े भी हम लोग उससे ही वॉश करते हैं। सो सोप एक्चुअली उसका जो मेन फंक्शन क्या है, तो आप बताओगे मैम आप सोप लेके क्यों बैठ गए, राइट। सोप देखो, definitely it removes the dirt, okay, from our body as well as from the clothes, जहाँ पे भी हम उसको यूज़ करते हैं, सोप हो या कोई भी क्लीनिंग एजेंट हो। तो कहीं ना कहीं पे हमारे ज़िंदगी में ऐसा समय ज़रूर आता है कि हम अंदर ही अंदर, मतलब हमारे अंदर जो स्पिरिट है, सोल है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा टॉक्सिक एलिमेंट्स आ जाते हैं, क्योंकि हम डेली लाइफ में लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है, लोगों का नेगेटिव एनर्जी भी आता है, पॉजिटिविटी भी आता है। तो कहीं ना कहीं पे सोप का मतलब ये है, you need to detoxify yourself, you need to cleanse yourself. आपको खुद अपने जो आत्मा है, अपने जो शरीर है, अपना जो मन है, उसको क्लेंस करने की ज़रूरत है। You need to inculcate the positive thoughts, मतलब आपको जो पॉजिटिव सोच है, भावनाएं हैं, इसको रखना है। कभी भी नेगेटिव नहीं होना, वरना क्या होगा, गंदगी जमा होगा। कहाँ पे? आपके आत्मा पे, और वो चीज़ बिल्कुल सही नहीं है। और आप लोग बहुत अच्छा हो, स्पिरिचुअल हो, आप लोग अच्छा खासा इस चीज़ को जानते हो। यहाँ पे एक फॉर्मेशन यहाँ पे इस तरह से हो रहा है ना, it's like a person who is sitting over in a chair और अ थ्रोन और समथिंग लाइक दैट। और जिस तरह से मैंने आपको बताया, चाहे ये आपके बॉस है, चाहे आपके ये गाइड है, चाहे आपके ये फादर है, गार्जियन है, गार्जियन रोल प्ले कर रहे हैं, बट ये आपको काफ़ी ज़्यादा एडवाइस भी देंगे, सजेशंस देंगे, आपको पता भी चलेगा और आपको मदद भी मिलेगा। कोई ब-, बहुत बड़ा एकेडमी भी हो सकता है जहाँ से आप ट्रेनिंग ले रहे हो, ठीक है, वहाँ का मैनेजर से आप मिल रहे हो, वहाँ का ओनर से आप मिल रहे हो, और आपका जो प्रॉब्लम है वो फटाक से गायब हो रहे हैं। यहाँ पे एक हैंग्ड मैन का पिक्चर आ रहा है, खुद से देखो, कुछ चीज़ है जिसमें आप स्टक हो बिल्कुल, और आप मूव नहीं कर पा रहे हो। अगर हमारे हाथ और पैर बांध दिए जाए, it's a form of a punishment, और तो हम क्या कर सकते हैं, हम तो मूव नहीं कर सकते। लेकिन ये पनिशमेंट कहीं ना कहीं पे क्या होता है ना, हम खुद से बुलाते हैं नेगेटिव एनर्जीज, इसलिए हमें पनिशमेंट मिल जाता है, ठीक है। तो हमेशा कर्म के ऊपर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे जिस तरह से लग रहा है, ये जो स्टक सिचुएशन है, इससे आप डेफिनेटली बाहर निकलोगे।
And you will become an independent person और आपका जो को डिपेंडेंसी फैक्टर होता है ना, ठीक है, वो नहीं रहेगा। यहाँ पे हो सकता है जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे, कभी भी देख सकते हो, लेकिन जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे ना तो आपकी जो आसपास के वातावरण होंगे ना, काफ़ी ज़्यादा शांत होंगे। Maybe it will be in the early morning time या हो सकता है लेट नाइट को आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे। ए लेटर यहाँ पे है आई है यहाँ पे सी है यहाँ पे यू है यहाँ पे, जिस तरह से मैंने आपको बताया था एस तो था ही वहाँ पे। ओके किसी का यहाँ पे एरीज एंड स्कॉर्पियो मेष और वृश्चिक राशि यहाँ पे हो सकता है, ठीक है? ऑल राइट आइदर आपके या आपके पर्सन के हो सकते हैं। कुछ मैसेजेस डेफिनेटली मिलने का चांसेस है। Messages related to important work भी हो सकता है। कुछ कार्य है जो आपको संपन्न करना है तो उस वजह से भी हो सकता है कि आपके पास अर्जेंट मैसेजेस आ जाए कि आपको ये फिनिश करना है इस टाइम के अंदर, ठीक है? दूसरा चीज़ है, अगर आप बहुत बहुत ही समय से, बहुत ज़्यादा समय से वेट कर रहे हो तो उस समय मतलब उस सिचुएशन से आप खुद ब खुद अपने आप ही निकल जाओगे। वेटिंग टाइम इज़ ओवर ठीक है? There will be definitely new contract new relationship ठीक है? आइदर अगर काम कर रहे थे एक कंपनी में बहुत साल हो गया, लेकिन कुछ खास नहीं हो रहा था तो उस जगह से आप मूव ऑन कर जाओगे। जब तोरण आया था ना, तभी मुझे पता चला। यहाँ पे देखो it's like an angel wings यहाँ पे देखो देखो यहाँ पे you can take it as a butterfly आप एक तितली की तरह ले सकते हो या एंजल विंग्स की तरह ले सकते हो। जिस तरह से मैंने आपको बताया, जब भी तोरण आ जाता है, जब भी कैंडल आ जाते हैं या दिया आ जाता है रीडिंग में, तभी माना जाता है कि बहुत ज़्यादा शुभ मुहूर्त होता है वो चीज़। मैंने आपको बताया कि एंजल गाइडेंस के तौर पे आपको बहुत कुछ नंबर्स, फेदर्स, बहुत सिंबल्स आपको दिखाई दे सकता है। एक गाना कंटिन्यूअसली रिपीटेड आपके सामने गूंजना, थोड़ा सा मीनिंग जानने की कोशिश करो कि उस गाने में मीनिंग क्या है, क्या बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह का कुछ चीज़ हो सकता है आपके साथ। यहाँ पे जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, एल लेटर भी इम्पोर्टेंट है, ओके। दूसरा चीज़ है, मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पता नहीं तब से इयररिंग्स या ज्वेलरीज देख रही थी मैं, ठीक है। मैं नहीं बोल रही थी जब तक वो रिपीटेशन में ना आए, तो रिपीटेशन में दिखाई दे रहा है बहुत ज़्यादा ज्वेलरीज। हो सकता है कि आप परचेज करने की सोच रहे हो या ऑलरेडी आपने बहुत एक हैंगिंग कुछ ज्वेलरी पहना हुआ है, अगर आप फीमेल हो तो मे बी आपको गिफ्ट किया है किसी ने, तो उस चीज़ के बारे में आप सोच रहे थे, तो इस इस तरह मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ओके। अब देखते हैं कितना समय लग सकता है वो अनएक्सपेक्टेड चीज़ है आपके सामने आना। बहुत ही ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड अनोखा होगा।
आप सोच भी नहीं पाओगे कि इस तरह से आपकी ज़िंदगी ना टर्न ले लेगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा स्ट्रगल्स आ सकता है। पेन जो है ना, दर्द जो है वो आपको सहन करना पड़ सकता है। मैं ये भी बोल रही हूँ, चेंजेस ऐसे ही नहीं आते, बदलाव ऐसे ही नहीं आते, उसमें काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है तब जाके बदलाव आते हैं। Okay, all right, it can take, यहाँ पे फिर से मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है ना, इट कैन टेक, एक देखो, yes, two three, it can take within six to seven weeks या मंथ्स भी हो सकता है ये चेंजेस आपकी ज़िंदगी में आए, ठीक है। थोड़ा सा हम देख लेते हैं with the cards, with the कि आपके सिचुएशन क्या है और अनएक्सपेक्टेड क्या आ सकता है आपकी ज़िंदगी में। थोड़ा सा हम देख लेते हैं व्हाट अनएक्सपेक्टेड कैन कम। देखो, जिस जॉब में आपका पैशनेट रिलेशनशिप नहीं था कंपनी के बॉस के साथ, या आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे थे लेकिन कुछ खास नहीं हो रहा था, तो कोई पैशनेट जॉब, कोई पैशनेट प्रोफेशन आपके लिए ज़रूर आ रहा है। Okay, so this is coming. दूसरा चीज़ हम देख लेते हैं यहाँ पे एक्सेप्टेंस। देखो, कई ऑफर्स, मैं बार बार बोल रही हूँ, किसी रिलेशनशिप में, किसी जॉब में, कोई जगह से अगर आप एक स्टूडेंट हो तभी भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। डिसिपेटिंग, कुछ चीज़ें हैं जो पुराने मेमोरीज के साथ जुड़ा हुआ है, वो चीज़ धीरे धीरे आपके मन से गायब होना स्टार्ट होगा। Of course it will be there. Definitely facade, कभी भी आप इन फ्यूचर सेलेक्ट करें, किसी का बाहर का जो रूप है उससे ना करें, बार बार वार्निंग आपको दिया जा रहा है, उसके नेचर को पहचानने की कोशिश करें। हो सकता है कि बाहर से, मैं सच्चाई बताने में बहुत अच्छा माहिर हूँ, जब भी किसी को आप अपने जीवन साथी बनाए या कोई भी कंपनी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कहीं पे भी काम करे, ठीक है, बाहर से उसको जांचने की कोशिश ना करे, उसके अंदर तक जाके रहस्य को जानने की ज़रूर करे कोशिश, ठीक है, उजागर करने की कोशिश करे, ठीक है। आप Aquarius, Gemini, Libra, Cancer, Pisces, Scorpio हो सकते हो, ठीक है। अनएक्सपेक्टेड ऑफ कोर्स यहाँ पे सेलिब्रेशंस है, पार्टीज है, लेकिन उसके बीच जो बीच में खुद को भी आपको सही रखना है, ठीक है। एक्सेसिव टाइम स्पेंड नहीं करना है। जॉय अबंडेंस आपके लिए आ रहा है, इसको मान के चले। And soulmate is coming for you, a new connection is coming for you, जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा। So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like, please do share, subscribe and do comment in the comment section and claim this reading by 6 or 9. Thank you so much guys. Love you all. Take care.